करते हैं kumbh rashi की। जो kumbh rashi के जातक हैं, आज आपको बड़े पैमाने पर लाभ मिलेगा, आपकी परेशानियां दूर होंगी, जो आपकी महत्वाकांक्षाएं हैं, प्लानिंग है, सब में आपको चारों तरफ से सफलता का मार्ग प्रशस्त होगा। दूर देश की यात्रा होगी और यात्रा से थोड़ा मन तनाव भी हो सकता है। रोग और शत्रु से आप घिरे हुए महसूस करेंगे। दाम्पत्य जीवन में सुधार होगा, जीवन साथी का सपोर्ट मिलेगा। आज आपका मन प्रफुल्लित रहेगा, पराक्रम से धन लाभ होगा, संततियों का सुख मिलेगा। सावधानी क्या बरतनी है, आपको क्या करना है कि अपने खर्च पर नियंत्रण रखना है। उपाय क्या करना, हनुमान जी की आराधना करिए और इनको चोला अर्पित करिए। शुभ अंक है चार, शुभ रंग है लाल, लक मीटर है नौ। हरे कृष्ण। कर्पूर गौरम करुणावतारम संसार सारम भुजगेंद्रहारम सदा बसंतम हृदयारविंदे भवम भवानी सहितम नमामि। नमस्कार, मैं हूं ज्योतिषाचार्य डॉक्टर अरविंद त्रिपाठी। आप देख रहे हैं भाग्य गुरु कार्यक्रम। भाग्य गुरु कार्यक्रम में आपका बहुत बहुत स्वागत है। आज हम आपसे बात करेंगे कि पंचांग की क्या स्थिति है, कब सूर्योदय होगा, कब सूर्यास्त होगा, कब चंद्रोदय होगा, कब चंद्रास्त होगा, कौन सी तिथि है, कौन सा नक्षत्र है, कौन सा करण है, कौन सा योग है, चंद्रमा किस राशि पर रहेगा और आज का महामंत्र क्या है, और बारह राशियों के भी बारे में बताएंगे कि आज की बारह राशियां क्या कहती हैं, कौन वैज्ञानिक बनेगा, कौन अभियंता बनेगा, कौन चिकित्सक बनेगा, कौन फिल्म बनाएगा, किसको भूमि भवन से लाभ मिलेगा, कौन विदेश जाएगा, किसको आयात निर्यात से लाभ मिलेगा, किसको राजनीति में जाना है, किस अंक के प्रयोग करने से भाग्योदय होगा, किस रंग के प्रयोग करने से आपको बड़ी सफलता मिलेगी और सावधानी क्या बरतें, उपाय क्या करें, ये सारी बात हम आपको बताएंगे। गुरु के नुस्खे भी बताऊंगा, दर्शकों के प्रश्नों का उत्तर भी देंगे और आज जिनका जन्मदिन है उनके भी बारे में बताएंगे। आप देखते रहिए भाग्य गुरु कार्यक्रम। अब आइए हम बात करते हैं आज के महामंत्र की। आज का महामंत्र है ओम नमः शिवाय। आज सोमवार के दिन भगवान भोलेनाथ की आराधना करने से आपकी सभी प्रकार की समस्याओं का समाधान होगा, आपको सुख समृद्धि ऐश्वर्य में वृद्धि होगी और भगवान भोलेनाथ की कृपा बरसेगी। कर्पूर गौरम करुणावतारम संसार सारम भुजगेंद्रहारम सदा बसंतम हृदयारविंदे भवम भवानी सहितम नमामि। नमस्कार, मैं हूं ज्योतिषाचार्य डॉक्टर अरविंद त्रिपाठी। आप देख रहे हैं भाग्य गुरु कार्यक्रम। भाग्य गुरु कार्यक्रम में आपका बहुत बहुत स्वागत है। आज हम आपसे बात करेंगे कि पंचांग की क्या स्थिति है, कब सूर्योदय होगा, कब सूर्यास्त होगा, कब चंद्रोदय होगा, कब चंद्रास्त होगा, कौन सी तिथि है, कौन सा नक्षत्र है, कौन सा करण है, कौन सा योग है, चंद्रमा किस राशि पर रहेगा और आज का महामंत्र क्या है, और बारह राशियों के भी बारे में बताएंगे कि आज की बारह राशियां क्या कहती हैं, कौन वैज्ञानिक बनेगा, कौन अभियंता बनेगा, कौन चिकित्सक बनेगा, कौन फिल्म बनाएगा, किसको भूमि भवन से लाभ मिलेगा, कौन विदेश जाएगा, किसको आयात निर्यात से लाभ मिलेगा, किसको राजनीति में जाना है, किस अंक के प्रयोग करने से भाग्योदय होगा, किस रंग के प्रयोग करने से आपको बड़ी सफलता मिलेगी और सावधानी क्या बरतें, उपाय क्या करें, ये सारी बात हम आपको बताएंगे। गुरु के नुस्खे भी बताऊंगा, दर्शकों के प्रश्नों का उत्तर भी देंगे और आज जिनका जन्मदिन है उनके भी बारे में बताएंगे। आप देखते रहिए भाग्य गुरु कार्यक्रम। अब आइए हम बात करते हैं आज के महामंत्र की। आज का महामंत्र है ओम नमः शिवाय। आज सोमवार के दिन भगवान भोलेनाथ की आराधना करने से आपकी सभी प्रकार की समस्याओं का समाधान होगा, आपको सुख समृद्धि ऐश्वर्य में वृद्धि होगी और भगवान भोलेनाथ की कृपा बरसेगी।